नमस्कार, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि गणपति की स्थापना और पूजा करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले घर और मंदिर साफ करें, उसके बाद स्नान कर साफ वस्त्र पहने। दूसरा, इसके बाद पूजन सामग्री लेकर पूर्व दिशा की ओर मुख कर कर आसन पर बैठ जाएं। तीसरा, अपने घर के उत्तर या पूर्वोत्तर भाग में गणेश जी की मूर्ति रख सकते हैं। चौथा, गणेश जी की मूर्ति को किसी लकड़ी के पटरे या गेहूं, मूंग, ज्वार के ऊपर लाल कपड़ा बिछाकर स्थापित करें। 5, गणेश भगवान की प्रतिमा के पूर्व दिशा में कलश रखें और दीपक जलाएं। 6, गणपति की प्रतिमा के दाएं बाएं रिद्धि सिद्धि को भी स्थापित करें और साथ में एक एक सुपारी भी रखें। 7, अपने ऊपर जल छिड़कते हुए ओम पुंडरीकाक्षाय नमः मंत्र का जाप करें। 8, इसके बाद भगवान गणेश को प्रणाम करें और 3 बार आचमन करें तथा माथे पर तिलक लगाएं। 9, मूर्ति स्थापित करने के बाद गणेश जी को पंचामृत से स्नान कराएं और उनका श्रृंगार करें। 10, इसके बाद भगवान गणेश को वस्त्र, जनेऊ, चंदन, दुर्वा, अक्षत, धूप, दीप, शामी पत्ता, पीले पुष्प और फल चढ़ाएं। 11, इसके बाद पूरे विधि विधान से पूजा करें और अंत में गणेश जी की आरती करें। 12, आरती करने के बाद दोनों हाथ जोड़कर अपनी गलती के लिए क्षमा मांगें और मनोकामना पूर्ति के लिए आशीर्वाद भी मांगें। 13, और अंत में प्रसाद का वितरण करें। इसके बाद कमेंट में जय श्री गणेश जरूर लिखें। साथ ही वीडियो को लाइक कर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।